This video is for DM and DF दोनों के लिए है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो DF तो अवेकन हो चुकी वो तो अपने ऊपर काम कर रही है, उनके लिए तो बहुत सारे वीडियोस मैंने बना दिए हैं। लेकिन अब जो डीएम्स अवेकन हो रहे हैं और जिनको ये थोड़ा बहुत भी जर्नी के बारे में पता चला है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी रूप से अगर आपको इस जर्नी के बारे में पता चला है कि वो आपकी DF है, तो इस बात को विश्वास करने में पहले तो बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आता कि इसको क्या है यार, ये जर्नी क्या है, ये डीएम्स को समझ में नहीं आता। डीएम्स जो इस वीडियो को सुन रहे हैं, आप लोगों को समझना है आज की वीडियो, ये डीएम्स को समझना है कि क्या है ये जर्नी, इनर वर्क क्या है। डीएम्स को भी इनर वर्क करना है क्या? बिल्कुल करना है। डीएम्स को भी अपने चक्रास पे काम करना है, डीएम्स को भी अपने पूरे कर्मास को रिलीज़ करना है, डीएम्स को भी अपने ऊपर में अपना बेस्ट वर्जन बनना है। क्या सिर्फ DF के अंदर ही इश्यूज होते हैं कि डीएम के अंदर होते ही नहीं है? देखो, DF जब अपनी खुद की हीलिंग कर रही होती है तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली अपनी डीएम की भी हीलिंग कर रही है कहीं ना कहीं, बट उस लेवल को टाइम लग जाता है कि खुद की भी हीलिंग करे और डीएम की भी। ऐसा नहीं होता ना, आराम से दोनों को भी इनर वर्क करना। और देखो क्या होता है ना, पहले DF भले ही अवेकन होती है, DF भले ही अवेकन मतलब इस जर्नी के बारे में पता चलता है DF को पहले, बट डीएम को जब इस जर्नी के बारे में पता चलता है और वो अपने ऊपर में काम करते हैं ना, तो DF को ऐसे खींच खींच के ना उस उस लेवल पे लेके जाते हैं। जैसे यहाँ पे फ़ोटो में दिख रहा है आपको कि डीएम देखो आगे बढ़ रहा है, हाथ पकड़ के DF का आगे आगे लेके जा रहे हैं। यही करना है, रास्ता दिखाना है डीएम्स को ही अपनी DF को। फिर जब डीएम की अवेकनिंग हो जाती है उसके बाद में, क्योंकि DF ऑलरेडी बहुत सारा काम कर चुकी होती है, तो डीएम जो काम करते हैं वो अपग्रेडिंग का काम करती है, अपग्रेड करते हैं इस इनर वर्क को और भी अपग्रेड करने की प्रोसेस में होते हैं। और जब दोनों भी इनर वर्क करते हो और एक ही जगह पे जब आ जाते हो तो you know कि you are the power couple में बदल जाते हो एंड वो सारी चीज़ें जो आपके आसपास में रहती हैं वो भी हील होने लगती है। आपका ऑरा इतना स्ट्रांग होता है, ऑलरेडी आपने काम किया होता है अपने ऊपर में और प्रोटेक्शन भी कंपलसरी ले रहे हो, तो you know कि वहाँ का ऑरा कितना चमक रहा होगा। आप दोनों जहाँ पे रहोगे ना, जहाँ पे भी ये DF और डीएम जहाँ पे भी रहते हैं, ये जो जोड़ी रहती है वो ऑटोमेटिकली डायरेक्टली इनडायरेक्टली सबका भला करते हैं, सबका भला करते हैं। यहाँ पे खुद के साथ साथ दूसरों की भी भला करना है। अभी डीएम को भी क्या सेल्फ लव करना चाहिए? बिल्कुल डीएम को भी अपने ऊपर में ध्यान देना चाहिए, अपनी करियर पे ग्रोथ करना है, अपनी सारी चीज़ों पे। अभी इनर वर्क होता क्या है डीएम के लिए? अब DF के लिए तो सभी ने बताया कि क्या करना है क्या नहीं ये वगैरह, तो डीएम के लिए क्या इनर वर्क है? क्या डीएम को भी चक्रास पे काम करना चाहिए? हाँ बिल्कुल, डीएम को भी अपने चक्रास पे काम करना है। क्या डीएम को भी प्रोटेक्शन लेना है? बिल्कुल डीएम को भी प्रोटेक्शन लेना है, खुद के लिए, फैमिली के लिए, अपने अपने DF के लिए भी। अगर वो अवेकन हो चुके इस जर्नी के बारे में पता चल गया है तो अभी तो मतलब दोनों को भी करना है ना तो वो प्रोटेक्शन और क्या मल्टीप्लाई होगा ना, प्रोटेक्शन और अच्छे से मल्टीप्लाई होगा, ये बेसिक चीज़ें हैं। उसके बाद में अपने कर्मास को क्लींज करते जाते हैं, अपने सारे इश्यूज़ को अपग्रेड करते जाते हैं, अपनी energy को बढ़ाते जाते हैं। तो अब जब दोनों एक जगह पे आ गए हैं तो बहुत सारा इनर वर्क तो वैसे ही DF का कम हो आ, मतलब ऑटोमेटिकली अपग्रेड होने ही लगता है कि एक नई इनर वर्क शुरू हो जाता है उनके अंदर, क्योंकि ऑलरेडी अपने ऊपर में बहुत ग्रोथ कर चुकी होती है DF. लेकिन जब DM और DF जब एक जगह पे आ जाते हैं, जब रियूनाइट हो जाते हैं और DM भी इनर वर्क करने लगते हैं, तो उसके बाद में खुद का तो ध्यान रखते ही बोलना, हमेशा ज़िंदगी भर रखना है खुद का ध्यान। उसी के साथ में सोसाइटी के लिए बहुत बड़ा पर्पस, अब उनका पर्पस शुरू हो चुका है। ऑलरेडी पर्पस कर रही थी DF, मैंने बोला है कई बार वीडियोस में कि DM के आने से पहले भी अपना खुद का भी पर्पस शुरू कर दीजिए। अब DM भी आ गया आपके साथ में आपको हेल्प करने के लिए। अब क्या होगा कि आपका जो पर्पस है वो आपके ऑटोमेटिकली डाउनलोड्स होने लगते हैं। आप खुद को, DF को और DM को, दोनों को में से एक को हो सकता है या दोनों को भी हो सकता है। अब डाउनलोड्स होने लगते हैं कि ये करना है, वो करना है अपनी सोसाइटी के लिए, अपने को जो अच्छे काम करना है, अपने मदर अर्थ की वाइब्रेशंस को बढ़ाने के लिए। एवरीवन याद रखो कि आ, हमें मदर अर्थ मेडिटेशन करना बहुत ज़रूरी है। अर्थ मेडिटेशन होता है, तो अर्थ मेडिटेशन मेरे पास में भी है, अगर आपको चाहिए तो वो आप परचेस कर सकते हो। अगर आपको चाहिए तो, नहीं तो आप खुद से भी कर सकते हो, लेकिन दैट इज़ द बेस्ट. बहुत अच्छा, बहुत अच्छा मेडिटेशन है ये, कि जिससे कि हम अकेले जब DF DM रीयूनाइट होने से पहले भी करें और जब रीयूनाइट हो गए उसके बाद में तो अर्थ मेडिटेशन कंपलसरी करना ही करना है। ये इतना पावरफुल है, इतना पावरफुल है ये मेडिटेशन कि मतलब सारे अर्थ की वाइब्रेशंस को बढ़ाना ही हमारा मेन उद्देश्य है और इसे करना भी चाहिए, एवरी वन सोल्स को करना चाहिए। इस जर्नी में जो लोग नहीं है वो लोग भी करते हैं, तो हम तो इस जर्नी में हैं तो हमें तो हमेशा करना चाहिए। मतलब हफ्ते में एक बार ही करना होता है अर्थ मेडिटेशन। इतना पावरफुल होता है कि मैं उसमें ये डाली हूँ कि ये इंटेंशन कि ये सेवन डेज तक ही कंटिन्यू रहेगा ये मेडिटेशन जो आपने करा है उसको कंटिन्यूएशन में। तो ये चीज़ जब कपल्स एक साथ मिलके जब करते हैं तो you know कि किस तरह से हम वाइब्रेशंस को ऑटोमेटिकली तो बदल, हम जब हाई वाइब्रेशन में रहते तो हमारे एरिया तो सोसाइटी तो बहुत हाई वाइब्रेशन में आने लगती है। मतलब सबके लिए आप लकी होते हो यार, you know कि आप एक दूसरे के लिए भी लकी हो और जो आपके ऑरा में होते हैं उन लोगों के लिए भी आप बहुत लकी हो जाते हो। और वहाँ पे हर चीज़ ऐसे नेचर ना ऑटोमेटिकली बहुत सारी चीज़ें करने लगती है। लेकिन ये रियूनियन होने से पहले बहुत सारे एग्ज़ाम्स होते हैं डियर फ्रेंड्स, और उस एग्ज़ाम में पास होना बहुत ज़रूरी है DF को भी और DM को भी।
निगेटिविटी हमेशा आपको रोकेंगी एक जगह पे आने के लिए, हमेशा इनर वर्क करने के लिए रोकेंगी। यहाँ तक कि आप जब एक जगह पे आ जाओगे उसके बाद में भी आप दोनों को अलग करने की कोशिश वो कर सकती है, लेकिन वो वो उस वक्त हार मा, हार ना ही पड़ेगा जब आप दोनों एक जगह पे आते हो और इनर वर्क कर रहे हो, प्रॉपरली प्रोटेक्शन लेते हुए, तो वो तो निगेटिविटी तब तो हार ही जाती है, तब तो वो कुछ कर ही नहीं पाती है। क्योंकि दोनों को भी अपने ऊपर में काम करना है। और ये जो सोसाइटी के रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको बॉन्ड्स को बाहर से निकाल, इस चीज़ से बाहर निकलना पड़ेगा। एक वक्त वो तभी आएगा। वो देखो, हो सकता है आप लोग ऐसे सिचुएशन में हो कि DF या DM दोनों में से एक मैरिड है, या फिर एज डिफरेंस है, या फिर सेम जेंडर है, या फिर रिलीजन डिफरेंस है, या एज डिफरेंस है, वॉट एवर, ये इसमें होता ही है। ये कंडीशन, ये कंडीशन है और इस कंडीशन को तभी ब्रेक कर पाएंगे जब दोनों भी इनर वर्क के ये इनर वर्क करके अपने अंदर की ये गिल्टी को, अपने अंदर की ये ये जो थॉट प्रोसेस है इसको बदल के, ये सारी चीज़ें मायने नहीं रखती, हम दोनों तो एक ही सोल हैं, ये बना बना लेते हैं और universe से प्रार्थना करके universe से जुड़ते हैं और अपने पर्पस पे फोकस्ड रहते हैं, तो ऑटोमेटिकली ये जो बाकी की चीज़ें हैं universe हटा देते हैं या फिर ऐसा कुछ कमाल कर देते हैं, universe पे छोड़ दो उस चीज़ को। उस चीज़ के बारे में सोचना ही नहीं है कि मतलब ये थ्री डी वाली थ्री डी वाली जो चीज़ें हैं उस पर अगर ध्यान देंगे, DF हो या DM हो, दोनों भी, तो कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे अगर माइंड से ही सोचते रहेंगे कि अरे ये प्रॉब्लम है हम दोनों की शादी में, वो प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। उसको सोचना क्यों है? फ्यूचर के बारे में नहीं सोचना है, पास्ट के बारे में नहीं सोचना है। मैंने कई बार बोला है प्रेजेंट में खुश रहो ना, जिस भी तरह से रह सकते हो, इनर वर्क तो करना ही है। और कई लोगों का मैंने ये भी सुना है कि अरे यहाँ तक ये भी बोलते हैं कि इनर वर्क जो है ना इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, यहाँ ऐसा कुछ लोग बोलते हैं। और कुछ लोग बोलते हैं इनर वर्क ना अभी कुछ दिनों के लिए रोकने के लिए बोला है universe ने, या फिर मुझे मैं तो फ्लो में चल रहा हूँ, मतलब इनर वर्क नहीं कर रहे हैं, सिर्फ करियर पे मटेरियल लाइफ में फंसे हैं, ये कि मैं पैसे कमा लूँ। सिर्फ पैसे कमाना इनर वर्क नहीं है, पैसे भी कमाओ निजायती से, मतलब ईमानदारी से, लॉयल्टी से, जेन्युइन रहो अपने पार्टनर के लिए भी, जेन्युइन रहो हर किसी के लिए भी। सिर्फ पैसे कमाने से ज़िंदगी बन जाएंगी। देखो रिस्पेक्ट करो मनी की, बट वो रिस्पेक्ट ऐसी होनी चाहिए कि देखो ईमानदारी से होनी चाहिए। कोई भी चीज़ ईमानदारी से जो चीज़ें की जाती है वो चीज़ें ही आपको मिलेंगी। और अभी सैटर्न का रेट्रोग्रेड, अब रेट्रोग्रेड में आपको पता है आप सिक्स सिक्स पोर्टल अलग से, अब देखो वो चीज़ ही आपको मिलेंगी, जैसे आपने कर्म किया है वही चीज़ आपको अभी रिटर्न में मिलेंगी। universe वही चीज़ आपको अभी देंगे। शनि भगवान न्याय करते हैं, न्याय, भक्ति, भक्त लोग बहुत पसंद है शनि देवता को। तो हम तो अच्छे लोग हैं ना, जो लोग अच्छे लोग हैं उनके साथ में अच्छा ही होता है। जो लोग दूसरों को धोखा करते हैं उनको तो उनको तो हमें माफ़ कर देना है, बट उनको छोड़ देना, universe के सरेंडर कर देना। अब उनके साथ जो करना है न्याय, अन्याय, जिन्होंने जैसा अन्याय किया होगा, जिन्होंने जैसा किया होगा वैसा वो भरेंगे। हमें उसके बारे में सोचना नहीं है। ऐसे सोच सोच के भी हम अप आ, ये नहीं करना है कि हाँ उनको ये हो जाए, उनको वो हो जाए, इन्होंने मुझे धोखा दिया। नहीं, हमें माफ़ कर दिया, छोड़ो छोड़ो। हमने अगर छोड़ दिया ना उनको universe पे, चलो universe आप देख लीजिए, मैंने छोड़ दिया उनको, मैंने माफ़ कर दिया, आप देख लीजिए। अगर आपने माफ़ नहीं किया उन लोगों को तो पकड़ के रखोगे ना उनको, तकलीफ़ किसको होंगी, खुद को ही होंगी ना। तो उनको माफ़ कर दीजिए सबसे पहले। ये इस रेट्रोग्रेड में सीखने की बात है कि इसको बिल्कुल रिजेक्ट कर दीजिए, इसको बिल्कुल रिलीज़ कर दीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके DM आपकी तरफ बिल्कुल बढ़ते हैं। ये DM के लिए वीडियो था ताकि वो भी इनर वर्क करें। डेफिनेटली इनर वर्क के वीडियोस हैं, पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है नीचे में, उसको सुनिए। इनर वर्क क्या होता है? इनर वर्क मतलब अपने आप को बेस्ट वर्जन बना, अपने आप को बेस्ट बनाना हर एक एरिया में, स्पिरिचुअली भी, मेंटली भी, फिजिकली भी, फाइनेंशियली भी। फाइनेंशियली भी स्टेबल होना ज़रूरी है और रिस्पेक्ट करनी है मनी की, मनी energy की रिस्पेक्ट करनी है, बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट करनी है, लेकिन लेकिन सही रास्ते से, ईमानदारी से कमाओ, ईमानदार रहो हर चीज़ में, हर किसी से, गुरु से, हर किसी से ईमानदार रहो। डिसरिस्पेक्ट किसी की नहीं करना कभी भी, याद रखना, डिसरिस्पेक्ट किसी की नहीं करना है। अब्यूसिव वर्ड्स बिल्कुल यूज़ नहीं करने। अब्यूसिव वर्ड्स जो गलत वर्ड्स है, जो क्या बोलते हैं उसको, बहुत गलत वर्ड्स होते हैं ना ऐसे, मतलब सुन सुनने में वो वैसे वर्ड्स मुंह से निकालने ही नहीं है किसी के लिए भी, वो भी एक कर्मास क्रिएट करते हैं और आगे वाला रो, रोता है ना उसके लिए, तो रुलाना नहीं है किसी को। गॉड ब्लेस यू और लव you all. आगे वीडियो।